और छतापुर्ट जिलेक के हरपालपुर्ट थानक शोहत्र में एक बुजर्ग किसान की लाठी डंडों से पीट-पीट कर हत्या कर दी गई है सरसेड गाव में जब परीजन खीट पर गई तो नन्नू पूरी मृतक हालात में मिले परीजनों ने ततकार पुलिस को इस घटना की सूचना दी है तो वहीं मौके पर पुलिस और एफसील की टीम ने पहुंची और जाच शुरू कर दी है मृतक के परीजनों नोंने पूरी कारवाई पर नियाय की मांग की है पुलिस ने मृतक के श्रब को पोस्ट माडम के लिए अस्पताल भिज़ दिया है परीजनों का आरूप है कि मृतक रोजारा मूंफली की खेट की रखबाली के लिए खेट में सोय हुआ था मृतक वजर्ब के सिर्व में चोड की निशार मिले है फिलाल पुलिस मामले की जाज कर रही है सुब्य हमने देखा तो हम जो आए तिन देखा तो यहां पड़ेते हो तो तिन न उठाते रखा उठाने के बार हम लोने हमने हम आए मोडाने को खटी आए पारा फिर में जाके आए कंप्लेन करी कहां कहां चोड की निशांत के उनके शरीर है एक दर है फोड़ी और हाथ पुका है काई से मारा ऐसा कि लगए हाजार हतियार से यह लाठी दन लो से पीजा उनको लाठी भुज्जे को नो हत्याय सो होतों पुलाई उलाई कची होती तो अलगी दिखा दो भाव थाना हरपालपुर के ग्राम सरसेड में आज एक सकतरवर से बजुरू की रैडबाडी मिली है जो इकल शाम को अपने खेत से घर जाने घर से खेत जाने का बैकर निक ले थे अभी डेडबाडी स्पोट पर धाना प्रभारिया फेसलिटी मौके पर है जाच की जा रही है इसमें जो की दत्त सामने हैं में समय से करवाई की जाएगी